शब्दों के पीछे होती है भावना। भावना की शक्ति हकीकत का रूप लेती है। तो शब्दों में मत अटकना। शब्द उस भावना को ले जाने का कैरियर है, वाहन है। शब्दों को भावनाओं के साथ जोड़कर अगर हम उपयोग करना सीख लें तो ये आसान होगा। मगर कई बार लोग शब्द सुनते हैं, उसके पीछे की भावना समझने की प्रैक्टिस की नहीं है। लोग भी आपको कुछ शब्द कहते हैं, आपको बुरा लग जाता है, दिल को बुरा लग गया, दिल पर मत लो, सामने वाला कहता है मेरे कहने का यह अर्थ नहीं था। तो ये भावना समझने के बाद आप शब्दों के जाल से मुक्त हो सकते हैं, वरना ऐसा शब्द क्यों कहा, वैसा शब्द क्यों कहा, शब्दों का अर्थ जगहों जगहों पर बदल जाता है, तो लोग असली बात ले नहीं पाते हैं।